हेलो स्टूडेंट्स, तो कैसे हैं आप सभी। जैसा कि आप सब जानते होंगे, हमारे सोल के second, fourth and six semester के जिनके एग्ज़ाम मई टू जून के बीच कंडक्ट होने वाले थे, उन सभी के सुबह Admit Card रिलीज़ कर दिए थे। तो उसी को लेकर स्टूडेंट को डाउट आ रहे हैं दोपहर के बाद से, जब भी वो अपना Admit Card दोबारा डाउनलोड करने की कोशिश कर रहे हैं, उनके सामने बार बार शो होता है centre has not been allotted, मतलब आपका सेंटर अभी तक अलॉट नहीं किया गया है। जितने भी स्टूडेंट हैं जिन्होंने दोपहर के बाद ट्राई किया था या फिर सुबह ट्राई कर लिया था, उनका डाउनलोड हो रहा था और अब नहीं हो रहा, कम सब्जेक्ट शो हो रहे हैं, कोई गलत सब्जेक्ट शो हो रहा है, टाइमिंग गलत है, डेट्स गलत है, उसी के बारे में आज की वीडियो में बात करने वाले हैं कि इसके पीछे का क्या रीज़न है। तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। उससे पहले अगर अभी तक चैनल से नहीं जुड़े हैं तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब करते हुए और वीडियो को लाइक करते जुड़ जाएगा। डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम एंड व्हाट्सएप का लिंक मिलेगा, उसे भी जाके ज्वाइन कर लीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। जैसा कि आप सब जानते होंगे, सुबह से बीए प्रोग्राम का ही रिलीज़ हुआ था और मैंने अभी देखा था किसी स्टूडेंट ने, मैं अभी आपको स्क्रीनशॉट भी दिखा दूंगा, बीकॉम के भी Admit Card रिलीज़ कर दिए गए हैं। तो चलिए सबसे पहले आपको दिखाई देता हूँ। ये देखिए, वो स्टूडेंट है, कोर्स नेम बीकॉम का है, पार्ट वन यानी फर्स्ट ईयर है। अब हमको देखिए भीमराव अंबेडकर कॉलेज मिला है और इन को देखिए कि आप corporate accounting, company law second semester के सारे सब्जेक्ट हैं, ये सारे दे रखे हैं। अब इनका दो तारीख है, चलिए इनका तो Admit Card सही है, पर बीए प्रोग्राम वालों के साथ क्या हो रहा है, उनको भी जून में एग्ज़ाम दे दिए गए हैं और किसी किसी का सेंटर दे दिया गया है कहीं पे कहीं पे। और स्टूडेंट के डाउट आते हैं कि सर सेंटर भी चेंज होता है। सेंटर आपका कभी चेंज नहीं होगा, आपके जो Admit Card में मेंशन है वही आपको सेंटर मिलेगा। हर बार हर सेमेस्टर में चेंज हो सकता है, पर आप जो Admit Card जिस सेमेस्टर का डाउनलोड कर रहे हैं उसमें आप अपना सेंटर चेंज नहीं करवा सकते। अब आते हैं दोबारा डाउट पे कि centre has not been allotted का क्या इशू है। देखिए, इन्होंने एक तो इतने जल्दी इशू कर दिया आपके Admit Card, जो कि कभी नहीं होता है। इस वजह से इनसे गलती क्या हो गई, बच्चों की टाइमिंग गलत डाल दी उन्होंने, बच्चों के सब्जेक्ट्स गलत डाल दिए, और बच्चों को क्या हुआ स्टूडेंट के कि एक आधा सब्जेक्ट सात की जगह छः ही सब्जेक्ट शो हो रहे हैं। और काफ़ी स्टूडेंट के साथ क्या हो रहा है, फोर्थ एंड सिक्स सेमेस्टर के उनके Admit Card में जो ई आर सब्जेक्ट थे जिनकी उन्होंने फ़ीस पेमेंट की थी, वो सब्जेक्ट शो ही नहीं हो रहे, क्योंकि जब तक वो आपके ई आर के सब्जेक्ट शो नहीं होंगे उसमें आप अपना Admit Card में जो पुराने सब्जेक्ट हैं उनको क्लियर नहीं कर पाएंगे। उनका शो होना ज़रूरी है आपके Admit Card में, तभी आप जो पुराने जिन सब्जेक्ट में फेल हुए उनके एग्ज़ाम दे पाओगे और उन्हें क्लियर कर पाओगे। ये बात तो समझ में आ गई कि सोल से काफ़ी बड़ी गलती हुई, एकदम उन्होंने सारे Admit Card रिलीज़ तो कर दिए पर उन्होंने डेटा को सही से मैनेज नहीं कर पाए। किसी में किसी का चढ़ गया, किसी में कम चढ़ गया, किसी में ज़्यादा चढ़ गया, किसी में डेट्स चेंज हो गई, किसी में सब्जेक्ट चेंज हो गई। अब सब्जेक्ट चेंज हुए हैं तो वो आपके असेसमेंट के हिसाब से हुए थे, अगर आप वही आपको मिले हैं तो आपको उसी का एग्ज़ाम देना पड़ेगा, उसमें आप कुछ नहीं कर सकते। अगर चाहते हैं तो नॉर्थ कैंपस पहुंच जाइएगा जल्द से जल्द। अब बात रही है Admit Card सही कब तक होगा।
इसे चौबीस से अड़तालीस घंटे दीजिए, दोबारा डाउनलोड कीजिएगा, तब तक centre has not been allotted का इशू भी सॉल्व हो जाएगा। Centre has not been allotted का बस यही इशू है, या तो हम गलत डिटेल डाल रहे हैं या सोल की तरफ से अभी Admit Card की वेबसाइट ही सारा डेटा हटा दिया गया है और एक भी डेटा नहीं बचा है, क्योंकि वो डेटा सारा अपडेट करेंगे, नया डेटा लाएंगे, फिर दोबारा लॉन्च करेंगे हमारा Admit Card। क्योंकि अभी मैंने देखा है किसी भी स्टूडेंट का दोबारा Admit Card डाउनलोड नहीं हो रहा है, जो कि स्टूडेंट जबकि सेव कर चुके थे। ये बात आपको ध्यान रखनी है कि Admit Card जो था वो गलती से आ गया इतना जल्दी और सारी डिटेल्स रॉन्ग उसमें शो हो गई। अब जो नया Admit Card आएगा, जो भी आप डाउनलोड करेंगे चौबीस घंटे बाद या फिर कल हो जाए या फिर कल रात तक हो, वो आपका Admit Card सही रहेगा। उसी के एग्ज़ाम के हिसाब से, डेट्स के हिसाब का आपको एग्ज़ाम देना है, उसी के सारे सब्जेक्ट्स को पढ़ना है और उसी के हिसाब से आपको अपना टाइम मैनेजमेंट करके अपनी स्टडी अभी से स्टार्ट कर देनी होगी। अब बस आपको ये ध्यान रखना है कि Admit Card जब भी आएगा आपको बता दिया जाएगा, आप बस इसको लेकर परेशान ना हो। ये सिर्फ आपके साथ नहीं सभी स्टूडेंट के साथ हो रहा है, तो इसको लेकर पैनिक बिल्कुल ना हो। तो चलिए वीडियो को यहीं ख़त्म करते हैं। होपफुली आपको वीडियो समझ में आई गई होगी।